हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? सबसे पहले आप सबों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपके जीवन में ऐसे ही सफलता के दीप जलते रहें और आप ऐसे ही आगे बढ़ते रहें। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास है सीटेट के मायने से, क्योंकि आज की वीडियो में केवल मैथ का क्वेश्चन ही नहीं, मैथ के पेडागोजी के भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जैसा कि आप पीछे जो क्वेश्चन लिखा हुआ है उसे आप देख पा रहे, पा रहे होंगे कि सबसे पहले आपको दो पेडागोजी क्वेश्चन ही दिख रहे हैं। दोस्तों आज के वीडियो में आप बिल्कुल अंत तक बने रहें और कोशिश करिए कि एक एक सवाल को आप लिखें भी अच्छे से और इसके टेक्निक को समझें, क्योंकि आज का आपका एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि आज के वीडियो में वो सभी क्वेश्चन शामिल किए गए हैं जो अब तक के 2012-13 से लेकर के 2021 से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं सीटेट में, उन सारे वेराइटीज को शामिल किया गया है। चलिए अब हम लोग देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। दोस्तों कहता है पहला क्वेश्चन कि प्राथमिक स्तर पर गणित की अच्छी पाठ्य पुस्तक के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये सवाल न जाने सीटेट कितनी बार पूछा है और आप में से कई लोग इसमें गलती कर बैठते हैं, क्योंकि आप इसमें जो है इसकी सही आंसर चुनने में इसमें कंफ्यूजन करते हैं दो ऑप्शन में। देखिए आपको वो ऑप्शन आपके सामने दिखेगा। ऑप्शन नंबर ए कहता है कि उसमें अवधारणाओं का परिचय संदर्भों के द्वारा दिया जाना चाहिए। अभी समझाते हैं क्या कहना चाह रहा। फिर बी कहता है कि उसमें केवल बहुत से अभ्यास होने चाहिए। सी कहता है कि वह आकर्षक और रंगीन होनी चाहिए। डी कहता है वह मोटी और बड़ी होनी चाहिए। दोस्तों देखिए, जो पुस्तक होता है बच्चों के लिए वह आकर्षक होना चाहिए, सही बात है। कलरफुल होना चाहिए, रंगीन, वो भी सही बात है। लेकिन आखिर वो जो आकर्षण और वो जो कलरफुल जो प्रयोग किया जाएगा तो वो अवधारणाओं को जोड़ करके होना चाहिए। यानी जैसे मान लीजिए कोई अवधारणा से जुड़ा हुआ कोई सवाल है तो उस सवाल का जो एग्जाम्पल होना चाहिए वह बहुत ही इंटरेस्टिंग होना चाहिए और वह बहुत ही जो है सामान्य जीवन से जुड़ा होना चाहिए। तो जो पहला आपका जो पॉइंट कह रहा है कि उसमें अवधारणाओं का परिचय संदर्भों के द्वारा दिया जाना चाहिए, या संदर्भों से आशय है एग्जाम्पल, ठीक है। तो जैसे कोई अवधारणा है, कोई कॉन्सेप्ट आप पढ़ा रहे हैं और उस कॉन्सेप्ट से जुड़ा हुआ जो एग्जाम्पल है अगर वो आप अपने उसके सामने दिए हुए हैं तो उस बच्चे को किताब पढ़ने में बहुत ही आसानी होगी और वो बहुत अच्छे से उ, उस अवधारणाओं को समझने में वो जो है सक्षम हो पाएगा। तो इसका ऑफ क्वेश्चन नंबर ए का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अब आप एक बात ध्यान रखिए कि इसमें ये जो ऑप्शन नंबर बी है ये आपको कुछ सिखाता है। हम लोग कोशिश करेंगे कि ऑप्शंस में और क्या हम सीख सकते हैं। देखिए इस ऑप्शन में एक वर्ड दिया गया है केवल। दोस्तों आप याद रखिए कि कोई भी ऐसा सवाल, चाहे आपका बाल विकास का हो या आपका ईवीएस के जो है शिक्षण शास्त्र का हो, इंग्लिश पेडागोजी का हो या मैथ पेडागोजी का हो या हिंदी पेडागोजी का हो, अगर किसी भी ऑप्शन में केवल सिर्फ ये सारे वर्ड अगर आपको दिख जाते हैं तो आप उस ऑप्शन से पहले ही कट जाइए कि ये ऑप्शन आपका उत्तर नहीं होने वाला है। कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो समझते हैं दोस्तों। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है वैन हिले। मैंने आपको ये पढ़ाया है क्लास में, जो भी विद्यार्थी मेरे क्लास में किए हुए हैं उसको इसका उत्तर आराम से पकड़ में आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। कहता है कि वैन हिले के ज्यामितीय स्तर के अनुसार जो विद्यार्थी आकृतियों को दिखावट के अनुसार वर्णित और वर्गीकृत कर सकते हैं वे हैं। दोस्तों वर्णित करना होता मतलब डिस्क्राइब करना, और वर्गीकृत मतलब होता है क्लासिफिकेशन करना, यानी उसका बंटवारा कर पाना। तो आप बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा, कि स्तर ए होगा, स्तर दो होगा, कि स्तर तीन होगा, कि स्तर जीरो होगा। तो आप में से कई लोग इसका उत्तर मार चुके होंगे दोस्तों कि इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी स्तर जीरो। अब देखिए इस सवाल में क्या ऐसा की पॉइंट है, कौन सा ऐसा कीवर्ड है जो कि आपको उत्तर तक पहुंचाएगा, उसको समझिए ध्यान से। उत्तर मारना बड़ी बात नहीं है, कैसे मारना है ये समझना है आपको। देखिए इसमें एक वर्ड दिया गया दोस्तों, दिखावट। क्या दिया गया है? दिखावट, यानी कि देखने, देखते ही, देखने के बाद अगर बच्चा ये समझ जाए कि यह क्या है और उसको अलग अलग बांट पाए। जैसे आप क्या किए कि एक बोर्ड है, इस पर लिख दिए, आप कहीं त्रिभुज बना दिए, कहीं वृत्त बना दिए, कहीं आपका जो है चतुर्भुज बना दिए, कहीं आपका आयत है, कहीं वर्ग है। और अगर बच्चा देख करके उसको अलग अलग कर पाता है, उसको जो है मिलान कर पाता है, तो समझ जाइए कि उसमें देख करके किसी भी आकृति को वर्णित या वर्गीकृत करने की क्षमता उसमें विकसित हो चुकी है। आप ध्यान दीजिए दोस्तों, यहां पर एक दिया है मानसिक चित्रण। मानसिक चित्रण मतलब होता है कि देख करके उस चीज के बारे में जो उसके दिमाग में चित्र बना हुआ है उससे जोड़ करके वह जो है बोल पा रहा है, बता पा रहा है, वही होता है आपका मानसिक चित्रण। दोस्तों देखिए स्तर जीरो को किसी किसी किताब में लिखा होता है चाक्षुषीकरण। चाक्षुषीकरण दोस्तों, चाक्षुषीकरण में आप ये समझिएगा कि चक्षु मैंने क्या दोस्तों, आंख होता है। क्या होता है? चक्षु, नयन, नेत्र सब क्या है? आंख के पर्यायवाची है। तो अगर चाक्षुषीकरण भी होगा तो भी आप समझेंगे कि यह देख करके समझने की बात हो रही है, तो देख करके समझने का लेवल क्या हो गया? जीरो। अब देखिए यहां पर दिया है स्तर वन, विश्लेषण। विश्लेषण को कहा जाता है दोस्तों एनालिसिस। तो विश्लेषण कर पाने का स्तर जो होता है वो लेवल वन होता है। इसमें क्या होता है कि बच्चा किसी आकृति को देख करके उसके लंबाई चौड़ाई को बता पाता है, यहां तक कि उसका माप वो कर पाता है। ठीक है, जैसे आयत अगर दिखा देंगे तो वह कहेगा कि इसकी लंबाई और चौड़ाई अलग अलग है और उसकी वह माप कर पाएगा। जैसे कि आप वर्ग दिखाएंगे तो वो वर्ग वो देख के बता देगा कि इसके सारे भुजाएं समान है और उसकी वह माप कर पाएगा, मेजरमेंट कर पाएगा। तो वो दोस्तों हो गया विश्लेषण। स्तर दो दोस्तों क्या है? अनौपचारिक निगमन, यानी अनऑफिशियल।
अनौपचारिक, तो आप दोस्तों ये समझिए कि अनौपचारिक में क्या होगा। जैसे मान लीजिए कई बार आप ऐसी बातें करते हैं कि जिसके पीछे कोई तथ्य या फिर कोई सबूत ना हो, जिसके पीछे कोई सिद्धांत ना हो, वो क्या होता है, अनौपचारिक होता है। जैसे आप एग्जाम्पल ये समझिए कि अगर आप एक अपने दोस्त से बात कर रहे हैं और आप एक किसी ऑफिसर से बात कर रहे हैं, तो ऑफिसर से बात करते समय आप बहुत ही तहजीब से बात करते हैं, उसे बोलते हैं अनौपचारिक बात करना, सॉरी उसे बोलते हैं औपचारिक बात करना। अपने दोस्त से बात किए तो क्या हालचाल है बताओ ऐसे, तो वो सब क्या है, अनौपचारिक बात करना। तो जब कोई अनौपचारिक निगमन होगा, यानी बच्चा जो है ज्यामिति में कुछ बता पाएगा लेकिन वो रूल को रूल के हिसाब से नहीं बता पाएगा, तो वह क्या होगा, अनौपचारिक निगमन। लेकिन नियम के हिसाब से बता पाएगा, सिद्ध कर पाएगा, प्रमेय को समझा पाएगा, वो क्या होगा दोस्तों, औपचारिक निगमन। इसमें दोस्तों एक और होता है स्तर चार, उसको बोलते हैं दृढ़ता, ठीक है, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं रिगोर। तो वो दोस्तों सबसे हाईएस्ट क्लास के लिए होता है, तो वो आपके एग्जाम में कभी भी नहीं आएगा। आप ध्यान रखिए कि स्तर जीरो, सॉरी स्तर वन और स्तर जीरो जो है ये आपका प्राथमिक विद्यार्थियों के लिए होता है, और उसके बाद स्तर दो और स्तर तीन उच्च प्राथमिक के लिए होता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए आपके मैथ से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन कहता है किसी विद्यालय में 600 विद्यार्थी हैं, इन विद्यार्थियों का दो तिहाई लड़के हैं, लड़कों की संख्या का तीन चौथाई खिलाड़ी है और लड़कियों की संख्या का एक चौथाई खिलाड़ी है, तो विद्यालय में कुल कितने खिलाड़ी हैं? देखिए ये सवाल बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बनाना कैसे है वो समझिए पहले आप, ठीक है। विद्यालय में कुल कितने दोस्तों स्टूडेंट हैं, 600। कहता है 600 में दो तिहाई लड़के हैं। आप जरा यहां देखिए ध्यान से कि हम कैसे इसको अटेम्प्ट करेंगे। दोस्तों कितने हैं, दो तिहाई। आपको खाली याद रखना है कि भिन्न में जो है नीचे जो होता है वो कुल मान होता होता है दोस्तों, क्या होता है, कुल मान। तो इस क्वेश्चन में कुल मान क्या है, 600 विद्यार्थी। तो बताइए कि तीन भाग का मान कितना दोस्तों, 600। यहां तीन से काटेंगे तो एक भाग का मान कितना, 200, तो दो भाग का मान कितना, 400। इसका मतलब कि लड़के कितने हो गए, 400। कुल 600 में से 400 क्या है, लड़के हैं। अब कहता है कि लड़कों की संख्या का तीन चौथाई खिलाड़ी है। अब इसमें कहता है कि खिलाड़ी जो है वो कितना है, तीन चौथाई। तीन चौथाई क्या दोस्तों खिलाड़ी है। तो फिर मैंने आपको क्या कहा कि नीचे का मान क्या दोस्तों, कुल मान होता है। तो अगर हम इस पूरे खिलाड़ी का जो है 400 जो लड़का है, लड़का में से खिलाड़ी निकालना चाहेंगे तो खिलाड़ी का तीन चौथाई, चार से काट दोगे 100 और 100 गुने तीन, तीन सौ। तो कितने लड़के खिलाड़ी हैं, 300 लड़के खिलाड़ी हैं। अब जरा सोचिए कि लड़का अगर 400 निकला था तो लड़की यानी गर्ल, लड़की कितनी होगी, 200 होगी। अगर 600 में 400 लड़का निकला था तो 200 200 क्या हो गई, लड़की हो गई। अब कहता है कि लड़कियों की संख्या का एक चौथाई खिलाड़ी है।
तो लड़कियों की संख्या का एक चौथाई, चार से काटेंगे कितना दोस्तों हो जाएगा पचास, यानी लड़की जो खिलाड़ी हैं वो कितना है, पचास है। तो अब कह रहा है कि बताइए कि आपके पूरे स्कूल में कितने खिलाड़ी जो हैं वो पूरे हैं, यानी कि लड़के और लड़कियां मिला करके। मेरे हिसाब से लगता है कि ऑप्शन एक बार चेक कर लेते हैं कि ऑप्शन कहीं गड़बड़ तो नहीं है। दोस्तों इसके ऑप्शन में तीन सौ सत्तर दोस्तों तीन सौ पचास है, हमसे मिसप्रिंट हो गया लिखने में। तो बताइए कि इसका कितना उत्तर होगा, तीन सौ लड़के खिलाड़ी हैं और पचास लड़कियां खिलाड़ी हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, तीन सौ पचास। ठीक है, तो आपको क्वेश्चन किस तरह से बनाना है उस पर भी ध्यान दीजिएगा कि हम कम समय में एकदम एक्यूरेट उत्तर मार के चले जाएं। एग्जाम में ये नहीं करना कि आप एक बार अटेम्प्ट किए फिर गलती किए फिर आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो एक ही सवाल पर दो अटेम्प्ट देना ये मूर्खता है। एक ही अटेम्प्ट मारिए और पूरा का उत्तर सही लेके निकल जाइए। अगला क्वेश्चन चलते हैं। अब दोस्तों ये सवाल जो आपके सामने है, ये सवाल पता नहीं कितने वर्षों से लगातार पूछा जा रहा है। हमको लगता है कि जब से सीटेट शुरू हुआ होगा ये सवाल तब से नियमित ढंग से पूछा जा रहा है। भले थोड़ा पैटर्न कभी चेंज कर दे, कभी दिन से पूछे, कभी घंटा से पूछे, कभी जो है सप्ताह से पूछ दे, लेकिन आपको पूछा जा रहा है ये क्वेश्चन। तो आप इसके पैटर्न को समझ लीजिए कि बनाना कैसे, ताकि कभी भी आपका उत्तर उल्टा पुल्टा ना आए। आप में से कई लोग इस क्वेश्चन को बाय ऑप्शन बनाने का प्रयास करते हैं, टाइम खा जाएगा। आप जैसे आपको जैसे हम बता रहे हैं वैसे बनाइए। देखिए कहता है कि छह घंटों में सेकंडों की संख्या निम्नलिखित में से किसकी मिनटों की संख्या के बराबर होगा। तो दोस्तों सबसे पहले ये देखिए कि एक घंटा में कितना सेकंड, तो दोस्तों एक मिनट में कितना सेकंड, साठ सेकंड, और एक घंटा में दोस्तों कितना, साठ गुने साठ इतना सेकंड। अब यदि हमसे छह से पूछा गया है तो छह घंटा दोस्तों कितना होगा, छह गुने साठ गुने साठ सेकंड, इतना सेकंड होगा छह दिन के अंदर में। अब हमको ये देखना है कि अगर यदि हमको मिनटों की संख्या के बराबर करना है तो यहां सारे उत्तर अगर दिन में दिए गए तो हमको करना क्या होगा कि पहले एक दिन में मिनटों की संख्या पर देख लेते हैं। तो दोस्तों एक घंटे में कितना मिनट, साठ मिनट, तो एक दिन में चौबीस घंटा, चौबीस घंटा दोस्तों कितना मिनट, चौबीस गुने साठ। कुछ नहीं करना है, आपको एक दिन के मिनट से भाग कर देना है। तो जैसे ही आप एक दिन के मिनट से भाग करेंगे, ये कट गया, यहां से काटोगे चार बार में, यहां से आपका उत्तर आ जाएगा पंद्रह, ऑप्शन नंबर सी पंद्रह दिन आपका उत्तर हो जाएगा। बहुत अधिक दिमाग मत लगाइए, आपके एग्जाम में पर्याप्त समय है, आप हर जगह पर शॉर्ट ट्रिक मार करके फंसने का प्रयास ना लग, ना करें। कुछ चीजों को समझे ताकि आप एक बार में उत्तर मार सकें। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, और ये सवाल समझ जाइए कि आपको बहुत अच्छे से समझ लेना है, क्योंकि आयत और वर्ग को मिला करके आपका सीटेट जरूर एक क्वेश्चन पूछेगी और जब जब मिला के क्वेश्चन पूछेगी तो आप लोगों को समझने में दिक्कत होता है। दोस्तों क्वेश्चन कहता है किसी आयत की लंबाई 80 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक वर्ग के भुजा का दोगुना है। यदि आयत की चौड़ाई 20 सेंटीमीटर है तो आयत का क्षेत्रफल कॉमा वर्ग के क्षेत्रफल से अधिक है। है माने कितना अधिक है, 100 की 150 की 300 की 400। आप पहले यहां मेरा बात समझिए कि क्वेश्चन आप में से कई लोग समझने में गलती कर बैठते हैं। देखिए क्या कहता है, किसी आयत की लंबाई कॉमा कर दिया, यानी यहां से अलग कर दे रहा, बोल रहा है 80 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक वर्ग के भुजा का दोगुना है, यानी जो वर्ग है उसका परिमाप कितना दोस्तों 80 सेंटीमीटर। अब उसका जो भुजा निकलेगा उसका दोगुना करने पर क्या मिलेगा, आयत की लंबाई। तो सबसे पहले बताइए कि वर्ग का परिमाप क्या होता है, फोर ए होता है, चार गुने भुजा बराबर 80 दिया हुआ, तो यहां से चार से काटेंगे तो भुजा कितना दोस्तों 20। अब अगर दी वर्ग का भुजा निकल गया है तो अंत में हमको वर्ग का एरिया निकालना ही है, तो यहीं पर लगे हाथ निकाल लेते हैं। तो एरिया क्या दोस्तों होगा, 20 का स्क्वायर, इसका मतलब 400, क्योंकि आपका जानते हैं कि वर्ग का जो भुजा सॉरी जो क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों, भुजा का स्क्वायर, ठीक है। तो 20 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 400। अब देखिए आयत में क्या कहता है, आयत कह रहा है कि मेरी जो लंबाई है वो उस वर्ग के भुजा का दुगुना है, तो इसका ठीक दुगुना करेंगे तो लंबाई दोस्तों कितना 40 और चौड़ाई ये दिया हुआ है कितना 20। तो आप बताइए कि अगर इसका हमको एरिया निकालना होगा, क्षेत्रफल निकालना होगा, तो होता है लंबाई गुना चौड़ाई। क्या दोस्तों, लंबाई गुना चौड़ाई। तो हम यहाँ लिखेंगे 20 गुने 40, ये हो जाएगा दोस्तों आपका 800। अब बताइए कि वर्ग का एरिया है 400, आयत का है 800, तो बताइए कि आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल से कितना अधिक है, 400 अधिक है। ऑप्शन नंबर डी आपका उत्तर हो जाएगा। तो देखिए कितने आसानी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, बशर्ते आप सवाल को समझ जाएं और फॉर्मूला आपको याद हो। देखिए क्षेत्रमिति एक ऐसा चैप्टर है जिसमें कि अगर यदि आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो बहुत कष्ट होगा। बढ़ते दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन कहता है लकड़ी के बक्सों में 10,290 पुस्तकों को पैक करना है। यदि एक बक्से में अंठानवे पुस्तकें पैक हो सकती हैं और एक बक्से का कुल मूल्य माने खर्चा 518 रुपया है, तो पुस्तकों को पैक करने में बक्सों का कुल मूल्य कितना हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको यह देखना दोस्तों क्या कि कितना बक्सा लगेगा हमको। एक बक्सा पे खर्चा तो मालूम है, लेकिन आखिर कितना बक्सा लग जाएगा पहले हमको वो पता करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या करें कि जितना भी पुस्तक दिया हुआ है और अगर एक एक बक्सा में अंठानवे पुस्तक आ सकता है तो हम यहां पर बक्सों की संख्या निकाल सकते हैं।
कि आखिर संख्या कितनी होगी। ठीक है दोस्तों, कि एक बक्सा में अंठानवे किताब और दस हजार दो सौ नब्बे किताब को हमको पैक करना है, तो उस हिसाब से कितना बक्सा लग जाएगा वो हम कर सकते हैं। देखिए अगर यदि आप उनचास से दोस्तों काटते हैं तो उनचास से काटें कटे दोस्तों दो बार में, उनचास दूना अंठानवे। अब यहां देखिए कि अगर यदि उनचास से इसको काटना चाहेंगे तो उनचास दूना अंठानवे, एक सौ दो में अंठानवे खत्म, चार बचा चार और नौ, तो उनचास गुना एक, उनचास और जीरो कितना दोस्तों आ गया दो सौ दस बटा दो। दो सौ दस बटे दो को जब दो से काटेंगे तो दो एकम दो और जीरो पांच, यानी एक सौ पांच ठो बक्सा लगेगा। संख्या कितना दोस्तों आ गया एक सौ पांच। अब एक सौ पांच बक्से को पांच सौ अठारह से गुना करना होगा। क्यों? क्योंकि एक बक्से का खर्च कितना है पांच सौ अठारह। तो अब यहां पर पूरा खर्च निकालने के लिए क्या करना होगा कि एक सौ पांच को पांच सौ अठारह से गुना करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो आप गुना कर लीजिए बगल में, पांच सौ अठारह गुने एक सौ पांच, अठारह पंचे नब्बे, या आप ऐसे करिए आठ पंचे चालीस, हाथ में चार, पांच एकम पांच और चार नौ, और पांच गुने पांच पच्चीस। जीरो से गुना करेंगे तीनों सब जीरो बन जाएगा, एक से गुना करेंगे आठ एक पांच हो जाएगा। तो दोस्तों आ जाएगा जीरो नौ आठ पांच तेरह, और कितना दोस्तों आ गया दो और एक, दो और एक तीन, सॉरी दो और एक तीन एक चार, और यहाँ पांच, चौवन हजार तीन सौ नब्बे आपका ऑप्शन नंबर दो में दिया गया है। लेकिन अब देखिए कि आपको यहां के बाद आप टाइम इसे बचा सकते हैं। ठीक है, एग्जामिनर देखिए स्टूडेंट अच्छे वो नहीं होते हैं कि हर क्वेश्चन को बना देते हैं, स्टूडेंट अच्छा वो होता है कंपटीशन के लिए जो कि टाइम हर क्वेश्चन में बचाना जानते हो। ठीक है, आप अगर देखिए कि हमको अगर खर्चा इन दोनों को गुना करने से ही निकलेगा तो आप एक बार ऑप्शन पे नजर दौड़ाइए, देखिए एक ही ऑप्शन के अंत में जीरो है, और जब आप इन, इन दोनों संख्याओं को गुना करेंगे तो आठ पंचे चालीस, अंतिम में जीरो आना तय है। अगर अंतिम में जीरो आना तय है तो आप ये मान के चलेंगे कि आपका उत्तर में ऑप्शन एक ही है जिसके अंत में जीरो है, तो ऑप्शन नंबर दो आप आंसर कर देते। यानी ये जो इतना जो हमको खटना पड़ा ये आपको नहीं करना है एग्जाम में। एक बार आप ऑप्शन पे जरूर नजर दौड़ाएंगे कि क्या हम बाय ऑप्शन अब यहां से चल सकते हैं, तो टाइम उसी का बचता है और दोस्तों एग्जाम उसी का भी निकलता भी है। तो आप याद रखिए कि हमको टाइम कहीं से भी सेव करना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल फिर आपके सामने एक गणित शिक्षण शास्त्र से ही जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों पेडागोजी का ये सवाल जो आपके सामने है, ये सवाल कई बार रिपीटेड है, कई बार, क्योंकि इसमें आप जो कोई नाम सुन रहे हैं डिस्पा, डिस्पाफिया, डिस्कैलकुलिया, डिसलेक्सिया, ये सारे वर्ड बहुत फेमस है। तो आप इस सवाल को अच्छे से पढ़िए और इसका उत्तर देने का प्रयास कीजिए। कहता है यदि एक विद्यार्थी को संख्याओं और परिकलन, परिकलन माने कैलकुलेशन में समस्या हो रही है तो उसमें असमर्थता है या असमर्थता हो सकती है, यानी उसमें कुछ प्रॉब्लम है, वो जो है वो इनकेपेबल है किस चीज में, जिसका नाम क्या है, तो क्या वो लेखन में जो है लेखन में अक्षमता उसमें है, डिस्पाफिया है, या गणितीय अक्षमता है, या दृश्य स्थानिक संगठन में असमर्थता है, या पठन अक्षमता है। देखिए यहां पे आपको पकड़ने वाला बात यह है कि संख्याओं और परिकलन, दोस्तों जब भी आप गणित का नाम सुनते हैं तो गणित का नाम सुनते ही आपके मन में आता है कि गणना करना। तो गणना करना में संख्याओं की भी जानकारी होनी चाहिए और कैलकुलेशन भी आना चाहिए। तो दोस्तों जब भी हमको कैलकुलेशन और संख्याओं दोनों को जोड़ करके दिया हुआ है प्रॉब्लम, तो कहीं ना कहीं ये डायरेक्ट गणित से संबंधित है। इसका मतलब कि गणितीय अक्षमता है। क्या दोस्तों, गणितीय अक्षमता है, इसको क्या बोलते हैं, डिस्कैलकुलिया। हो सकता है कि आपको सवाल जब दिया जाए तो वहां पर डायरेक्ट केवल ऑप्शन डिस्कैलकुलिया ही रहे, तो आप यहां पर भी एक ट्रिक मार देना, ठीक है। देखो परिकलन में दोस्तों क्या होता है, कैलकुलेशन, और देखिए इसमें कैलकुलेशन का कुछ कुछ अंश आपको दिख रहा होगा, डिस्कैलकुलिया, कैलकुलिया मतलब कैलकुलेशन, याद रखना दोस्तों कैलकुलिया मतलब कैलकुलेशन। तो अगर यदि संख्याओं और परिकलन से यानी कैलकुलेशन से प्रॉब्लम है तो बस डिस्कैलकुलिया है, ठीक है। ट्राई क्या रखना, कैलकुलेशन से कैलकुलिया, ठीक है। ऑप्शन नंबर 20 का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्योंकि ये सवाल भी आज तक पूछा जा रहा है, प्रत्येक साल प्रत्येक बार एग्जाम में ये सवाल आपको देखने मिलता है। तो दोस्तों इसको बनाना देखिए बहुत कठिन नहीं है, लेकिन मैं जिस तरह से आपको बताऊंगा वो बहुत खास होगा। तो आप जरा समझिए कि कैसे हमको अटेम्प्ट करना चाहिए। कहता दोस्तों 12,112 को 11 से और 13,223 को 13 से भाग देने पर शेष जो प्राप्त मिलेगा उसका योगफल क्या होगा। देखिए सबसे पहले यहां समझिए कि 12,112 को जब हम 11 से भाग करेंगे तो आप ये समझिए कि दोस्तों इसमें 11,000 अगर हम हटा दें, देखिए अगर आपसे कहा जाए कि 11,000 को 11 से काटिए, पूरा पूरा कट जाएगा, तो 12,112 में 11,000 तो पूरे पूरी कट जाएगा, तो कितना बचेगा बताइए, एक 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 और दो, ठीक है, कितना बचा दोस्तों, एक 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 और दो, यानी 1112 बचा। तो क्या हम ये भी कह सकते हैं कि अब इसको जब काटेंगे हम 11 से तो 1100 फिर कट खत्म हो जाएगा, और 1100 काटने के बाद दोस्तों कितना बचेगा, 12। यानी इस पूरे संख्या में से हमको एक्चुअली में भाग किसको करना है, 12 को। तो जब ग्यारह को सॉरी बारह को ग्यारह से भाग करेंगे तो एक बार में शेष कितना बचेगा, एक। देखिए कितना आसान हो गया ना, आपको पहाड़ा पढ़ना पड़ा ना कुछ करना पड़ा, भागा एक बार में हो गया आपका। ठीक है, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ क्या कहता है कि तेरह हजार दो सौ तेईस, दोस्तों तेरह हजार दो सौ तेईस में तेरह हजार तो पूरा पूरी कट जाएगा, तो क्या बचेगा बताइए, दो सौ तेईस। अगर हम दो सौ तेईस को केवल तेरह से भाग करें, तेरह कम तेरह दोस्तों कितना बचेगा, बचेगा नौ, नौ और तीन, तेरह सते इक्यानवे, इक्यानवे दोस्तों कितना बचा, दो। अब इन दोनों दोस्तों दोनों शेष को जोड़ देना केवल, दो और एक तीन, ऑप्शन नंबर बी आपका उत्तर। तो बस बनाना तरीके से समझिए, आप में से कई लोग ये क्वेश्चन बना सकते हैं कि भाग करके शेषफल निकाल लेंगे, आराम से बना देंगे, लेकिन जो मैंने आपको सिखाया ये थोड़ा खास है आपके लिए। आप इस चीज को समझिए कि एग्जाम अटेम्प्ट कैसे करना है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये तो वैसे बहुत ही आसान सा सवाल है, तो आप इसको जो है बहुत आसानी से सॉल्व कर भी सकते हैं। कहता है कि पांच हजार छह सॉरी छप्पन हजार चार सौ इकतीस में छह के स्थानीय मान और चार के अंकित मान का अंतर क्या होगा। दोस्तों अंकित मान बोले, अंकीय मान बोले, जातीय मान बोले, सब एक ही है। तो बताइए कि छह का स्थानीय मान कितना दोस्तों, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, यानी कि छह का स्थान कितना है, हजारवां पर है, तो हम इसको छह हजारवां लिखे, यानी कि छह हजार लिखे। और चार का अंकित मान, दुनिया में कि कोई भी ऐसी संख्या या अंक बोले, जैसे बोले कि पांच का अंकीय मान पांच ही होगा, सात का अंकीय मान सात ही होगा, यानी उसको अंग्रेजी में बोलते हैं दोस्तों फेस वैल्यू, यानी कि जो दिख रहा है वही होगा। तो चार का अंकीय मान कितना दोस्तों होगा, चार। तो छह हजार में अगर चार चला जाएगा तो बचेगा पांच हजार नौ सौ छियानवे। ठीक है, तो दोस्तों हमको लगता है कि आज का जो क्वेश्चंस आपको सब दिया गया वो काफी अच्छा है आपके लिए। आप इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से आप सॉल्व करिए, समझिए। चलिए फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।